जावत कॉंग्रेस नेता राचकुमार रहीर बीते दो दिनों से सुर्ख्यों में है और ये सुर्ख्या बवाल मचा रही है राचकुमार रहीर का एक गुप्त संसनी खेज ओडियो वाइरल हो गया है जिसमें वे अपने समर्थक रमेश से भाजपा परतियाशी अउम परकास स सखलेचा को जिताने और कॉंग्रेस परतियाशी समंदर पटेल को हराने की सुपारी दे रहे हैं राचकुमार हीर सखलेचा से पांच लाख रुपिये धर्मशाला के नाम पर लेकर गाउंवालों से भाजपा के पक्ष में वोट डलवानी की बात कहते हुए सुनाई दे रह हैं ये ओडियो वाइरल होने के बाद नीमस सही प्रदेश भर में बवाल मच गया है राचकुमार हीर अपनी ही पार्टी में घिर गए और पुरी कॉंग्रेस उन्हें गद्दार बता रही है जिसके बाद कॉंग्रेस अलाखमान ने शिकायत की पुष्टी के बाद एक पत् कॉंग्रेस पार्टी से निशकाशित कर दिया ये लेटर शुकरवार देरशाम जारी हुआ है जिसमें संगठन परभारी राजियू सिंग के हस्ताक्षर भी है बताया जा रहा है कि पुरुवसीयम कमलनाच के आदेश पर ही ये पत्र जारी कर राचकुमार हीर को निशकाश कर रहा है इधर राचकुमार हीर से बाच्चेत करने की कोशिश की गई लेकिन उनका फोन बंद पाया गया सुन्ये ये ओडियो हाँ ठीक है अगर इसको पूरन को वोट डालते हैं तो जीतेगा तो ही नहीं हाँ तो अपना जो मकसद है वो पूरा नहीं हो पाएगा तो केसे करना भाट भी मेरा एक हैना है सखलेचा के लोग कौन है या प्रमुक लोग कौन है प्रमुक लोग कौन है प्रमुक लोट है ज वह घर्म साला एक हमाज के लिए पांच येक लाग रूपर मांगो से शकलेचा से से शकलेचा से अब बोल के गया दिए उस दिन वह सर पर जूड बोलता है वह करता कुछ नहीं नहीं नागाद बोल ले माला खाम ली नगत के तो नाया था खुछोई वो खुछ भी आया ता अब बता रहा था कि मैं इसा करूआ यह मेरे जवाबदार ही है वो सब बात की बांदे बांदे करना पहले हैं तो नगत पैसा चीए है वो बता गांवाले बोलते है पर वो तो बिल्कुल हारे का पूरा गांवाले बोलते हैं तो अपना मकसद पूरा नहीं होगा न तो फिर पूरान को देने से भी वो चार-पांच परमुख लोगों की और केना भी है पांच लाग उपे रख दो ठीक है सर बता थे हैं तो न देखता हैं बीजेपीन हम वो मुकेस करके नहीं पूरा ने वकील करें तो फिकल्ट है उनको थो लोग नाराज हैं उनके पास तो कोई जाते नहीं को नए रॉन्स इसपूर दो है वकील हाँ वो बीए रिक दूसरा भी हाँ वो वकील है तो इसकी क्याव खास हो थो आप अपन बोलेंगे तो उल्टा जाये को उल्टा थो उल्टा थो अगर आप ऐसी बात बोलेंगे तो वह वापस उसको बोलता है इसा फहरामी हो किसको मानलो आपन शकले जग बारे में इसे बताएंगे तो उसको फजा के बोलेगा ऐसा है अपंतो रहे संधी जो लोग एक काप होना है था हां तो मिने यां रहति हम तो उसकी मदध निए कर रहे हैं समंदर की अशा हम तो आपको मिला था 170 उसमें से लगवग हमने जोड़ रखा 40, 40 मिलेगा समंदर को लगवग मान लो हो सकता है तो पेसे के दम पे मान लो थोड़ लो तुम बात करो किसी से इनको छोड़ दो वकील को वो पनुख लोग हैं अगर कर सकते हो तो करो ने तो फिर उनको किसी को बोलें उनका आदमी कोई आए तुमारे पास यह मुकेश के पास जाए मुकेश जमा लेगा क्या जमा तो सकता है पर थोड़ा इतका थोड़ा बरुसा नहीं होता सकता है इस लिए बरुसा नहीं सक लेचागा बद लोगो आसरसन देदेगा पलट जाते सरे तो इनका कोई गरोसा ही नहीं जालो पकलेचा नहीं मत आता अपने धानी के उनकी बात कर रहा हूँ धानी के वो तो नहीं पलटते जिए अगर हो जाए देखो इनमेंसे तो सर किसको करना वोट सोनी है सर पंच बीजे पीगा पूरण ने भी अपने खेला 500 लास रुपे लेकर काम किया तो नहीं तो अपन पेजे डाई में जीट जाते है अपने फिलाप का ले लिए देखो तो तो तिनों बीजेपी के है तो तो कमनलाजी ने बोला इसलिए फारम उठा लिया या जो चुनाओं चीच जाते हैं चाहर के भीच्छ सर रहना तो आपको आपने आप बहुत लोग आज भी लोग परिशान है इसलिए तो आप पटेल से नाराज है आज भी मेरे गाउम में मजाकनी है सर आज भी पूरण से ज्यादा आपको चाने वाले थे मेरे को इदा भेज दिया ना अचानक ने तो आता में वा तो 16 तारिक का हूँगा एक बार ठीक है 15 सोना ठीक है ठीक है बाकी रमेश यह जमाओ ठीक है आपने भी सुने होगा वोडियो क्या है मामला में पॉडेश गांगा रही है क्या है सुध्यादरि शिकायत कि क्या मामला पडहल जी ने उसको पूड उसको उनों रहे अपर उस पर परिश्यायल गारोब्स कारी विया है स्यूअप जो कॉंग्रेश नेता राचकुमा रही है कमल नात के खास माले जाते हैं बड़ में मुख्य मंतरी का चेरा कॉंग्रेस का तो क्या लगता है कि गद्धारी है कॉंग्रेस से अपने नेता को घृवानी की कोशिच दिया समंदर पटन से दुश्मनी थी अप कि यह तो सोच उसका है कि वो क्या सोच रहा था संग्धन ने तो यह कुछ काम करा नहीं और जब मुख्यमंतरी उसके घर पर आ गया तो उसको कुछ की सोचने चाहिए थी अभी क्या लगता है जो निशकाशन की जो कारवाई हुई है वही कारवाई है जैसे हर बार होती है कि लोग सबाद चुनाव पार्टी में ले जाता है क्या मामला बनेगा क्या मैं तो नहीं समझत जौब तो राजकुमार रहीर जि दे पाएंगे अभी राजकुमार रहीर जी शेहर के अंदर नहीं है उनका उन्हें पनतो खेना ये ओडियो